नमस्कार साथियों, मैं Rahul Bhatt अपने YouTube channel creative study with Rahul Bhatt में आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। चलिए तो समझते हैं कि ये एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा क्या होता है। तो एसिड रेन, अम्ल वर्षा क्या होता है? जीवाश्म ईंधन, फॉसिल फ्यूल्स, फॉसिल फ्यूल्स का मतलब जीवाश्म ईंधन के दहन से, दहन मतलब जब भी ये बर्न होता है, बर्निंग होता है, जब फॉसिल फ्यूल की बर्निंग होती है उस दौरान क्या उत्पन्न हो रहा है? उत्पन्न होने वाले गैस, उस दौरान सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होता है और नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रोड्यूस होता है, यानी फॉसिल फ्यूल के बर्निंग से, ठीक है, उत्पन्न होने वाला, प्रोड्यूस होने वाला सल्फर डाइऑक्साइड गैस और नाइट्रोजन ऑक्साइड वायुमंडल में उपस्थित यानी एटमॉस्फेयर में उपस्थित जलवाष्प यानी वाटर वेपर से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड का निर्माण करते हैं, ठीक है। और ये जो सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड होते हैं जो वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प हैं, जब बारिश होगा तो उनके साथ जो है पृथ्वी पे आके गिरते हैं। यही क्या है? ये क्या है? अम्ल वर्षा है। अब इसके क्या बैड इंपैक्ट है देखिए, समझिए। तो जलवाष्प से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक एसिड तथा नाइट्रिक एसिड बनाते हैं जो बारिश के रूप में पृथ्वी पर गिरता है। कहाँ गिरता है? पृथ्वी पर गिरता है। इसे हम क्या कहते हैं? अम्ल वर्षा यानी कि क्या कहते हैं? एसिड रेन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? एसिड। जैसा कि देखिए सल्फर डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और वाटर वेपर मिलकर क्या बनाते हैं? Sulphuric acid. उसी तरह नाइट्रोजन का ऑक्साइड, ऑक्सीजन और वाटर वेपर क्या मिलकर बनाते हैं? Nitric acid. इसे हम क्या कहते हैं? अम्ल वर्षा यानी कि एसिड रेन। तो इसके क्या बैड इंपैक्ट है? एसिड रेन की वजह से जो है, जैसे मान लीजिए किसी एरिया में एसिड रेन हुआ, अम्ल वर्षा हुई, तो वहां के जो तालाब हैं उसमें जब ये एसिड रेन पहुंचेगा तो वहां का जो वाटर वो, वो एसिडिक हो जाएगा, उसमें तेजाब आ जाएगा। एसिड मतलब तेजाब होता, तो थोड़े अमाउंट में तेजाब आ जाएगा। इससे क्या होगा कि उस लेक में, उस झील में, उस पॉन्ड में, उस तालाब में रहने वाली जो मछलियां हैं और भी जो एक्वाटिक, और भी जो एक्वाटिक लाइफ है, मछलियों के अतिरिक्त और भी जीव जंतु रहते हैं, और भी एनिमल्स रहते हैं, उनका क्या हो जाएगा? उनका डेथ हो सकता है, उनकी मृत्यु हो जाएगी। जो आ, हमारे फसल हैं, जो पेड़ पौधे हैं, उनका भी सही से ग्रो नहीं होगा जब उनके ऊपर एसिड रेन गिरेगा, अम्ल वर्षा होगा, तेजाब थोड़े यानी बारिश होगा उसमें थोड़े अमाउंट में एसिड भी होगा, तेजाब भी होगा, तो जाहिर सी बात है उन प्लांट्स के को भी नुकसान पहुंचेगा, फसल के प्रोडक्शन को भी नुकसान पहुंचाएगा, जलीय जीव जंतुओं को यानी एक्वाटिक एनिमल, एक्वाटिक प्लांट्स को भी नुकसान पहुंचाएगा। इसके साथ है जो बिल्डिंग है, जैसे ऐसे बिल्डिंग जो मार्बल मार्बल संगमरमर के बने हो, लाइम स्टोन या सैंड स्टोन से बने हो, तो जो बिल्डिंग होते हैं वो भी क्या होने लगते हैं, डैमेज होने लगते हैं। जैसे ताजमहल का जो कलर है, क्योंकि ताजमहल आगरा में है, उसके आसपास जो है मथुरा है, मथुरा में तेल शोधन कारखाना है, या फिर आसपास में इंडस्ट्रियल एरिया है, तो इसकी वजह से इन गैसों का बहुत ज्यादा मतलब ये एटमॉस्फेयर में रिलीज होते हैं। इस वजह से ताजमहल के आसपास के क्षेत्र में एसिड रेन होता है। इससे जो है ताजमहल का जो सुंदरता है वो प्रभावित हो रही है, उसका जो कलर है वो प्रभावित हो रहा है, अफेक्टेड हो रहा है, ठीक है। इसे हम ताजमहल का कैंसर भी कहते हैं। तो एसिड रेन इस तरह से एक डेंजरस चीज है, मतलब एक्वाटिक लाइफ के लिए, ह्यूमन के लिए भी है, क्योंकि जब क्रॉप का प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो ह्यूमन खाएगा क्या। तो इन सारी चीजों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सभी जीव जंतुओं के लिए ये क्या है, नुकसानदायक है। और इसको कम करने का उपाय क्या है, इसको कम करने का उपाय यही है कि सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड के का जो ये जो लेवल एटमॉस्फेयर में बढ़ रहा है उसको क्या किया जाए, कम किया जाए। उम्मीद करते हैं कि आपको एसिड रेन का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा, इसका क्या इफेक्ट है, इसके क्या कारण है, इसके क्या बैड इंपैक्ट है, ये सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो गई। और अगर आप चाहते हैं कि आप तक ऐसे ही वीडियो पहुंचता रहे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you.